हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ डिफरेंट डिफरेंट वे में आप चुन्नी को किस तरह से ड्रैप कर सकते हो। तो सबसे पहले आप इस तरह से कमर पर आप जो है टक करो और बॉर्डर ही बॉर्डर ला करके ऊपर से इस तरह से कर सकते हो, जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश भी लगता है। तो ये इस तरह से लुक आता है और यहाँ पर आपको सेफ्टी पिन की मदद से चुन्नी को सेट कर देना है और पीछे से भी आपको थोड़ा सा लॉन्ग रख करके कमर के पास ला देना है। एक तो ये ड्रैपिंग हो गई, ये भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है और बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग भी है। तो अगर आपको ये नहीं करना, ऐसा लगता है आपको कमर वगैरह पे टमी दिख रही है, तो आप दूसरी तरह से भी कर सकते हो। तो उसमें क्या करना है, आपको कमर के पास ला करके टक करना है। इसमें आपको ना थोड़ा सा ही लेना है। और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि जैसे आपके बाल खुले हैं और आपको सर से लेना है तो क्या टेक्निक अपना है, बहुत ही ईजी वे में, और आपकी चुन्नी ना सरकेगी भी नहीं, बाल खुले भी रहेंगे और सरकेगी भी नहीं, और पफ बनाने की भी ज़रूरत नहीं कि पफ के ऊपर हम उनको सेट करेंगे। तो इस तरह से आप लाओगे और ला करके आपने मेजर कर लिया कि हाँ इतना आगे से लंबा रखना है और यहाँ पर आपको सेफ्टी पिन की मदद से शोल्डर पर इसको सेट कर देना है। आज मैं आपको ब्राइडल की भी चुन्नी इसमें दिखाऊंगी और वैसे भी अगर आपकी lehenga पहनते हो तो इस तरह से आप चुन्नी को ड्रैप कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट वे में। अब कमर के पास ला करके एक सेफ्टी पिन की मदद से यहाँ पर भी इसको टक कर देंगे चुन्नी को। यहाँ पर जब हम सेफ्टी पिन यूज़ करते हैं, थोड़ी सी बड़ी वाली सेफ्टी पिन को यूज़ करना है, छोटी वाली को नहीं करना है। अब क्या करना है, आपके हाथ में इस तरह से बॉर्डर बॉर्डर लेकर के कि चुन्नी बिल्कुल लंबी लंबी सी ना लगे, गिरी गिरी सी ना लगे, तो यहाँ पर बॉर्डर लेकर के और अंदर की तरफ से हम एक सेफ्टी पिन लगा देंगे। ये देखिए जितना भी है, और अंदर की तरफ से लगाएंगे बॉर्डर छोड़ करके। तो यहाँ पर भी हमने एक सेफ्टी पिन लगा दी, देखो पास से आपको दिखा रहे हैं। तो ये आपकी जो है चुन्नी गिरी गिरी सी नहीं लगेगी और आपका हाथ भी फ्री रहेगा। आप अगर हाथ ऊपर नीचे भी करना चाहो तो आराम से हो जाएगा। तो ये कर दिया है। उसके बाद क्या करेंगे कि मेरी क्लाइंट्स आप देख रहे हो इनके बाल खुले हैं और कोई पफ भी नहीं है, तो चुन्नी ना सर के सर से उसके लिए क्या करेंगे, तो पहले सर पर जो है पहले चुन्नी रख करके हम देख लेंगे। देखिए यहाँ पर ये पिन लगा दी है, है ना। अब हम मेजर कर लेंगे कि कितना इनको पल्लू रखना है, उसके हिसाब से हम जो है क्या करेंगे कि इस तरह से क्लिप आती हैं, टिकटॉक क्लिप कहलाती हैं, ये आपको मिल जाएंगी। ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाई है, आप कहोगे तो इनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इनको ये बहुत आसान तरीके से रहता है, आप डांस करो कुछ भी करो, इनमें ना थोड़ी सी सिलाई करने की ज़रूरत होती है, आप सुई से टाका लगा लो और आराम से निकल भी जाती हैं। तो अगर आप सर से पल्लू लेते हैं और आप आ, की चुन्नी बार बार सरकती है या सर से पल्लू साड़ी का सरकता है, तो आप ये टेक्निक अपनाओ। तो इसमें क्या करेंगे, टिकटॉक पिन को ना इसमें हम एक एक दो दो जो है बस सुई धागे से इसको टक कर देंगे। ज़्यादा आपको बहुत मजबूती से नहीं करना, बस इस तरह से टक कर देना है। अगर आप निकालना चाहो तो आराम से निकालोगे। तो बस इस तरह से इसको यहाँ पर से टक कर देंगे। दो आपको लगाने हैं, दो लगाएंगे, एक लगाएंगे तो ज़्यादा लुक अच्छा नहीं आएगा गोलाई से, आपको दो लगाने हैं और दो थोड़ी थोड़ी सी डिस्टेंस पे लगाने हैं। तो बहुत आराम से ये टक हो जाता है। इसमें जो थोड़ा सा होल होता है जो आप इससे टक कर सकते हो सुई से। तो दो ये लगा दिए, एक और लगेगा थोड़ी सी डिस्टेंस पे, थोड़ा सा मेजर करके देख लेंगे कि सर पे कि कहाँ कैसे आ रहा है। और फिर उसके बाद हम इसको बराबर बराबर डिस्टेंस पे, मतलब ये देखिए इस तरह से दोनों तरफ हम इसको टक कर देंगे। और इस टेक्निक से आप चाहे डांस करें, चाहे मतलब जो भी आप करो, ये इस टेक्निक से आपकी चुन्नी कभी भी सरकेगी नहीं। अब इसको क्या करना है, सर पे लाना है। और आप जैसे देख रहे हैं कि इनका बाल खुला हुआ भी है, कोई पफ नहीं, इन्हीं के ओरिजिनल बालों में हम इस तरह से टक कर देंगे। बस इसको आपको खोल लेना है इस तरह से, देखिए ये खुल जाती है। और जैसे टिकटॉक पिन नहीं होती है वही है समझिए। और इसको यहाँ पर ला करके ये देखिए खोला और इसको फंसाया और बस इसको लॉक कर दिया। बस हल्के से इसको दबाया, ये लॉक हो जाएगा। सेम हम इधर भी कर देंगे, इसको लाए, लगाया और लॉक कर दिया। अब ये चाहे डांस करेंगी चाहे कुछ भी हो, आपको ना सेफ्टी पिन की ज़रूरत है ना बॉब पिन की ज़रूरत है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, बस ये पिन से इनका जो है सेट हो गई। अब ये देखिए ये तो हो गया इनका जो है इस तरह से चुन्नी की ड्रेपिंग कैसी लग रही है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। बहुत सुंदर लगता है इस तरह से और बहुत ही अच्छी सी लुक भी आता है। अब हम आपको दूसरी ड्रेपिंग भी बता रहे हैं, ये देखिए इनका, और चुन्नी हैवी भी नहीं लगेगी, सर पे भारीपन भी नहीं लगेगा और चुन्नी भी बढ़िया सेट हो गई। तो ये लहंगे की सेटिंग कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मेरी ब्राइड को काफ़ी कंफर्टेबल फील हुआ और इनका लुक भी बहुत सुंदर लग रहा था। और इनका मेकअप का वीडियो देखा कि नहीं, अगर नहीं देखा है तो उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ज़रूर चेकआउट करिए कि इनका मैंने इंगेजमेंट का और शादी का मेकअप कैसे किया था। अब इनकी ब्राइडल चुन्नी, अब ब्राइडल चुन्नी को लिए, लिए भी हम इस तरफ से कमर पे करेंगे और कमर पे ला करके टक कर देंगे। हम्म, ये देखिए यहाँ पर ब्राइडल में क्या होता है कि डबल चुन्नी होती है ना, तो डबल चुन्नी को सेट करेंगे और वही हमने शोल्डर पे, ए, सॉरी हाथ पे जा कर के पिन को बॉर्डर बॉर्डर लेकर के पिन को यहाँ पर सेफ्टी पिन को यहाँ पर हम लगा देंगे, ठीक है, बॉर्डर बॉर्डर लेकर के अंदर से। और पहले मैंने क्या किया था कि जो है पहली वाली चुन्नी मैंने राइट हैंड शोल्डर से ली थी, अब हमने लेफ्ट हैंड शोल्डर से ली है और पीछे सारी जो चुन्नी है ना उसको ला करके यहाँ पर इस तरह से अंदर लहंगे के अंदर कर देंगे, ठीक है, पीछे से ला करके। तो एक चुन्नी तो ये सेट हो गई है ना। आप चाहो तो इसको सेफ्टी पिन की भी मदद से सेट कर सकते हो, यही तो फिर आप ब्राइड के लहंगे में भी टक कर सकते हो इस तरह। इस तरह से ना आप बड़ी वाली सेफ्टी पिन से अच्छे से चुन्नी को सेट कर दो। तो यहाँ पर कमर के पास जो है बड़ी वाली सेफ्टी पिन भी लगा दी गई दोनों तरफ से, क्योंकि जो लहंगे की चुन्नी होती है ना वो थोड़ी हैवी होती है, तो उसको आराम से बढ़िया से टक कर देना चाहिए। यहाँ पर टक कर दिया है, बॉर्डर ही बॉर्डर दिख रहा है, आप देख रहे हो ना, सिर्फ बॉर्डर बॉर्डर दिख रहा है और पीछे से ये चुन्नी आई। अब इस लहंगे की दो दो चुन्नी भी है, मतलब दूसरी चुन्नी भी है, उसको भी टक करेंगे। तो ये वाली जो पहली चुन्नी होती है ना उसको तो ये कर दिया, और दूसरी चुन्नी है कंट्रास्ट में, यानी कि वो है येलो, येलो रेड lehenga है तो येलो और रेड वाली चुन्नी वहीं पर मतलब लहंगे के साथ ऐसे कर दी है। और ये वाली जो येलो वाली है ना इसको हम जो है कंट्रास्ट वाली चुन्नी को आप सर पे रखो इस तरह से, जो सर से पल्ला लेते हैं ना, तो यहाँ पर भी आप सेम जो है टिकटॉक पिन से इसको सेट कर सकते हो या फिर आप जूड़ा पिन से भी सेट कर सकते हो। तो यहाँ पर जूड़ा पिन से भी सेट किया गया है, टिकटॉक पिन से भी सेट किया गया है, है ना। तो इसको अच्छे से सेट कर दिया है और ये इनका फाइनल लुक हो गया है। दोनों में से आपको कौन सी लहंगे की जो है सेटिंग अच्छी लगी अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइएगा। मेरी ब्राइड के ऊपर तो दोनों ही चुन्नी काफ़ी अच्छी लग रही थी और इनका मेकअप का, हेयर स्टाइल का, सबका जो है लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। इनका अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा, बहुत ही सुंदर लग रही थी, बहुत ही प्यारी लग रही थी। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स जरूर करिएगा। आप लोग जो है लाइक भी नहीं करते हो, शेयर भी नहीं करते हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स जरूर करिएगा। Thank you for watching, bye.